हाँ तो देखो आज की क्लास बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्लास है, लेकिन बड़े ध्यान से सुनना आपको कि अपन आज कर रहे हैं विस्तस के वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। लेकिन अपन, मैंने जैसा कि आपको इन्फॉर्मेशन पहले दी थी कि अपन लॉन्ग और शॉर्ट एक साथ करेंगे, लेकिन लॉन्ग और शॉर्ट बहुत ज़्यादा एकदम कहते हैं ना कि वो थोड़े बोर कर देंगे आपको, इसलिए अपन ने क्या करा कि आज सिर्फ शॉर्ट रखे हैं। शॉर्ट क्वेश्चन आंसर आज की क्लास में रहेंगे और लॉन्ग का अलग से एक capsule और आएगा और ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। लेकिन क्या है कि एक एक, क्योंकि आपको जो आ, कहते हैं ना कि एक जो मिला है आपको कि जो जिसको अपन कह सकते हैं कि चैलेंज, वो चैलेंज सिर्फ शॉर्ट क्वेश्चन आंसर का है, इस दोनों एक साथ करूँगा तो एक दिन में होंगे नहीं, इसलिए चैलेंज को कंप्लीट भी तो करना है, प्रॉमिस जो आपने किया है। शॉर्ट क्वेश्चन आंसर में ज़्यादा नहीं करें, बीस इक्कीस सेलेक्ट किए पूरे आठ चैप्टर में से, दो दो तीन तीन बस मुश्किल से, बस बड़ा रिस्क लेके चल रहे हैं। लेकिन शॉर्ट क्वेश्चन आंसर को और ज़्यादा अगर मजबूती प्रदान करनी है ना, तो आप जो शाम वाला जो लाइव टेस्ट दे रहे हो ना, उन लाइव टेस्ट के वाले क्वेश्चन आंसर को अच्छे से याद कर लेना बढ़िया तरीके से, क्योंकि शॉर्ट और वन लाइनर में कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता, दो दो तीन तीन चार लाइन के आपके शॉर्ट क्वेश्चन आंसर होते हैं इंग्लिश के अंदर, ठीक है। इसलिए लाइव टेस्ट को तो हंड्रेड परसेंट रट देना एकदम बस, और फिर रहे तुझे बीस पच्चीस ये शॉर्ट लगवा दूंगा, और फिर अपन सबसे ज़्यादा जोर देंगे लॉन्ग पर। और ये जो कल की क्लास होगी ये तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, यहाँ से डेफिनेटली जो बताऊंगा वही क्वेश्चन सीधा सीधा एग्जाम के अंदर आएगा, ठीक है। बड़े ध्यान से उसको भी अपन करने वाले हैं, ठीक है। और आज की क्लासेस तो वैसे भी साथ के साथ याद हो जाएगी, जैसा कि आपको परमानेंट आप लिख, लिख भी रहे हो साथ में। पहला क्वेश्चन है, व्याघ्र राजा कौन है, उसका ये नाम कैसे पड़ता है, ठीक है, यानी कि who is the tiger king और who does he he get that name. तो सीधी सी बात है, कहानी आपने पढ़ रखी है, तो tiger king is the king of, जिसको इंग्लिश में बोल सकते हैं प्रबंधीपुरम, ठीक है। ये प्रबंधीपुरम का राजा था टाइगर, ठीक है। व्याघ्र राजा प्रबंधपुरम राजा था। At the time of his birth, उसके जन्म के समय रॉयल एस्ट्रोलॉजर, उसके देखो रॉयल एस्ट्रोलॉजर्स का मतलब होता है जो, जो राजा के दरबार में ज्योतिषी रहता था जो वो, तो ठीक है, राज ज्योतिषी ने भविष्यवाणी करते हैं कि उसकी मृत्यु के कारण कोई व्याघ्र होगा। देखो at the time of his birth मतलब जन्म के जन्म के समय royal astrologers predict his death to caused by a tiger. साफ साफ इजी लैंग्वेज लिखी हुई है कि उसका जो uh, मृत्यु होगी, डेथ जो होगी वो किसी टाइगर के द्वारा होगी, death to be caused by a tiger, ठीक। फिर when he grows up he hunts 99 tigers, यानी कि जब वह बड़ा मतलब जब वह निन्यानवे व्याघ्रों का शिकार करता है, इसीलिए तो क्योंकि उसने भी कहा कि बस मेरे को तो ज्योतिषी की बात खराब मतलब कहते हैं खराब करनी है, खारिज करनी है, और मैं सारे व्याघ्रों को मार दूंगा तो मेरे को कैसे मारेगा। तो फिर फाइनली आपको पता है ना, killing so many tigers he gets the name of tiger king. तो ज़्यादा व्याघ्रों का टाइगर को मारने की वजह से इसका नाम टाइगर किंग पड़ जाता है, ठीक है, सिंपल हो गया। तो दो बातें पूछी थी, व्याघ्र राजा कौन था, कौन है, सीधी सी बात है प्रबंधीपुरम का राजा है, किंग है, और उसका नाम क्यों पड़ा टाइगर, क्योंकि उसने बहुत ज़्यादा टाइगरों को मारा था, simple. Second, what miracle happens when the tiger king वो जस्ट एन इन्फेंट, यानी कि जब व्याघ्र राजा एक शिशु ही था उस समय वह मतलब क्या उसने चमत्कार क्या किया था, ठीक है, अपन ने सुना था। तो आपको पता है ना दस दिन की एज के अंदर, at the age of ten days, दस दिन के बच्चे की क्या मतलब आप सोच सकते हैं अपन, लेकिन ये बड़ा चमत्कार किया इसने, क्या किया कि दस दिन की एज में ये बोल गया। और the future tiger king ask the astrologers the cause of his death, और उसने अपनी जो है ना एस्ट्रोलॉजर्स जो था जो वहाँ ज्योतिषी था उसने क्वेश्चन पूछ लिया कि मेरी मृत्यु का जो है कारण पूछा कि मेरी मौत कैसे होगी बताओ। तो ये बड़ा चमत्कारी बात थी कि दस दिन का बच्चा कैसे पूछ सकता है, ठीक है। तो चमत्कार हुआ और all the people who listen to it were surprise, और सभी लोग, ऑल द पीपल का मतलब सभी लोग, हु लिसन टू इट जिसने भी इसको सुना वह सभी सरप्राइज आश्चर्यचकित थे और सभी अपन भी आश्चर्यचकित रह जाएंगे दस दस दिन की एज कितनी सी एज होती है, ठीक है। तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी। तीसरा, What prediction was made at the tiger king birth, जब व्याघ्र राजा के जन्म के समय क्या भविष्यवाणी क्या की गई थी बताओ। तो वो एक भविष्यवाणी की गई थी कि द टाइगर किंग्स बर्थ, यानी कि जब व्याघ्र जन्म हुआ था तो royal astrologers predicted that he would grow up as a great warrior, hero and champion. इसने कहा था कि बड़ा महान योद्धा बनेगा, नायक बनेगा, विजेता बनेगा। His death was predicted by cause by, लेकिन इसकी मृत्यु जो है वो किसी व्याघ्र के द्वारा होगी। सिंपल है। अगला, Narrate the ultimate end of the tiger king. Tiger king अंत में जो अंत हुआ था इसका, जिसमें जिसमें इसकी मृत्यु हुई थी, फाइनली किस हिसाब से मृत्यु हुई थी वो बता दो। मैंने लाइव टेस्ट में सारी बातें जोड़ भी रखी है तो आपका रिविजन हो जाएगा लाइव टेस्ट एक बार वो दे लेना। देखो, one day the tiger king was playing with his son with a wooden tiger. पता ना, उसके वुडन टाइगर मतलब जो उसके बेटे का बर्थडे था, तीसरा बर्थडे था, तो लकड़ी का एक वो लेके आता है, है ना, तो उसी में कोई कोई फांस फंस जाती है हाथ के अंदर और रिएक्शन कर जाती है। वही है, देख लो, एक दिन जो टाइगर राजा वो अपने बच्चे के साथ खेल रहा था, वुडन टाइगर तो लकड़ी का बना हुआ टाइगर था, उसके साथ खेल रहा था। तो its surface had rough thin piece of wood, जो उसके जो सरफेस था जो थोड़ा लकड़ी के ना खुरदरे था, खुदरा खुदरा सा था, तो उसमें कोई फांस जो होती है पतली सी वो फंस गई। One such piece pierced his hand and made a wound which took his life. और उसकी कोई कहता ना कि जब उसके एक हाथ में कुछ घुस गया और बाद में वो घाव बना दिया और इसके बाद में जो है डेफिनेटली उसकी जो प्राण ले लिए। सिंपल है, ओके। अगला, in what ways have the humans established dominance over nature. मनुष्यों ने किन तरीकों से प्रकृति पर प्रभुत्व स्थापित कर रखा है? तो आप सब जानते ही हो कि ह्यूमंस है inhabited villages, town, cities and mega cities, ये सब बना लिए अपने गांव, कस्बे, शहर, बड़े शहर सब है ना, जिसको अपन बड़े बड़े शहर बोलते हैं, वो सब बसा लिए। In the process of doing so they are using natural resources at their will. इसीलिए हम क्या करते हैं, ये प्राकृतिक जो संसाधन है एक ही साथ है, इनका मनमर्जी से देख लो नहीं, natural resources at their will, अपनी मनमर्जी से इनका अपन क्या कर रहे हैं, इनका उपयोग कर रहे हैं, यूज कर रहे हैं। इस प्रकार दस, इस प्रकार they have established dominance over nature, इसलिए मनुष्य ने सब जगह अपना डोमिनेंस स्थापित कर लिया है, मतलब प्रभुत्व स्थापित कर लिया है। अगला भी काफ़ी बढ़िया क्वेश्चन है, what student on ice programme, पढ़ा था ना अपने, ज़बरदस्त स्टोरी पढ़ी थी। स्टूडेंट ऑन आइस का मतलब है छात्र बर्फ पर, ये कार्यक्रम क्या है, इंपॉर्टेंट है। तो this program is headed by Canadian Geoff Green, यानी कि जो ये थे कनाडा के निवासी थे, जिसका नाम था जॉफ ग्रीन, ठीक है। तो कैनेडियन जॉफ ग्रीन थे, कनाडा के निवासी थे। With the help of this program students are taken to the other ends of the world to foster a new understanding and respect for our planet, यानी कि अब वहाँ स्टूडेंट को लेके गए थे स्टडी कराने के लिए, ठीक है। यानी कि इस कार्यक्रम की सहायता से छात्रों को पृथ्वी के दूसरी छोर पर, भाई एक तो अर्थ जमीन होती है, वहाँ लेकर अटलांटिक सॉरी वो वहाँ लेके गए थे दूसरे छोर पर जहाँ पर आइस यानी बर्फ़ ही बर्फ़ था, अंटार्कटिका अपन ने पढ़ा था, उस अंटार्कटिका में लेके गए थे, वहाँ पर ग्रह के बारे में नवीन समझ, यानी कि देख लो ये रहा कि students are taken the other ends to the world to foster a new understanding and respect और प्लानेट। और हमारे जो सम्मान है की बात है, जो हमारे प्लानेट का मतलब है अपने ग्रह के जो रिस्पेक्ट के बारे में सम्मान कराना चाह रहे थे, वहाँ की नॉलेज करवाना चाह रहे थे। सिंपल सा आपने पढ़ा था इसको। फिर पांचवा कि why did the messenger come to call, क्या नाम इसका, Sadao, what did Hana think about the visit of the messenger, यानी जो मैसेंजर का मतलब संदेशवाहक, ठीक है, वह संदेशवाहक सॉरी वह संदेशवाहक सदाओ को बुलाने क्यों आया था, हाना ने संदेशवाहक के आगमन के विषय में क्या सोचा था। तो देखो the messenger came to doctor Sadao to inform him that the general was a pain and he needed his care. आपको पता है ना कि मैसेंजर यानी कि वह संदेशवाहक डॉक्टर, ये तो इसकी जरूरत नहीं खैर, वह संदेशवाहक डॉक्टर सदाओ के पास उसे ये सूचित करने आया था कि उसके सेनापति जो जनरल है ना उसको दर्द हो रहा है। देखो साफ साफ पता चल रहा है कि inform him that the general was in pain, मतलब उसके दर्द हो रहा है, and he needed his care, और उसे उसकी ज़रूरत है देख रेख करने के लिए उसको डॉक्टर को बुलाया है, इस सदाओ को बुलाया है। तो Hana thought that the servants had betrayed them so they the had to arrest doctor Sadao for sheltering an enemy, American जो था। लेकिन जो हैना थी उसने हैना ने क्या सोचा, हैना ने ये सोचा कि यार कहीं वो तो नहीं आ गए, क्योंकि उन्होंने एक एनिमी को रोक रखा था ना घर पे, घर पे उस इंसान को जो अमेरिका का रहने वाला था, ठीक है, अमेरिकन आर्मी में था, उसको रात को वो आ गया था, उसका इलाज कर रहे थे। तो हाना ने सोचा कि क्या पता वो कहीं इसको सदाओ को अरेस्ट करने के लिए आ गया हो, क्या पता किसी ने बता दिया हो, ठीक है, कि ये जो एनिमी है, जो अमेरिका का जो दुश्मन है वो हमारे यहाँ पर रह रहा है, तो इसका क्या पता, वो ये सोचकर डर गई थी वो। हालांकि वो ऐसा नहीं था, वो जो संदेशवाहक जो मैसेंजर आया था वो तो ये आया था कि डॉक्टर साहब को बुलाने के लिए आया था, क्योंकि जनरल जो था जिसके इलाज करने के लिए डॉक्टर वहाँ पर रुका था, रह रहा था जापान में, तो उस डॉक्टर इलाज उसी से होता था, इसलिए वो आए थे बुलाने के लिए। तो ये अपने चैप्टर में पढ़ लिया था। फिर why was Sadao not sent with troops, Sadao को सैनिकों के साथ क्यों नहीं भेजा गया बताओ, इसी का आंसर इसमें मिल जाएगा। सदाओ जो था उनको भी सैनिकों के साथ वहाँ क्यों नहीं भेजा गया, क्योंकि Sadao was perfecting a discovery and the old general might need an operation any time, so Sadao was not sent with troops. यानी कि सदाओ जो है ना वो एक तो खोज कर रहे थे, कुछ मतलब सर्च कर रहे, रिसर्च रिसर्च कर रहा था, और दूसरी बात जो ये जनरल है ना, जनरल जब भी बीमार होता तो इस जनरल का इलाज सदाओ ही करता था, ठीक है। तो सीधी सी बात है, बूढ़े जनरल को किसी भी समय ऑपरेशन की आवश्यकता पड़ पड़ सकती थी, इसलिए सदाओ को वहीं पर रोका रोका गया, सैनिकों के साथ उनको साथ में नहीं भेजा गया, ठीक है, ये बात है, क्योंकि जनरल का इलाज हमेशा सदाओ ही करता था। फिर ये भी बढ़िया क्वेश्चन है, हो सकता है ये भी आ जाए कि सदाओ है कौन, डॉक्टर सदाओ कौन थे, उनका घर कहाँ था, ठीक है। Doctor Sadao was a famous doctor in Japan, ये जापान के एक प्रसिद्ध डॉक्टर हैं, और he had study surgery and medicine in America. अपनी पढ़ाई कहाँ पर करते हैं, अमेरिका से पढ़ाई करते हैं। His house was built on a spot on the Japanese coast, ठीक है, यानी कि इनका जो घर है वो समुद्र के किनारे के ऊपर है। अपन देखा था ना कि जब वो बालकनी में खड़े रहते हैं एकदम धुंध छाई हुई रहती है, तभी वो जो है वहाँ एनिमी आता है, ठीक है। और it was set up upon a narrow beach that was outline with bent pines, यानी कि उनका घर एक संकरे, देखो नेरो बीट का मतलब संकरे, संकरे किनारे पर स्थित था, जिसके किनारे किनारे झुके झुके हुए चीड़ के पेड़ थे, ठीक है। That was outline with bent pine, चीड़ के जो पेड़ होते हैं ना वो झुके झुके से पेड़ वहाँ पर थे। खैर ये तो रिपीट हो गया, अपने इसको नहीं देखेंगे, ठीक है, ये तो अपने देखो यहाँ पढ़ लिया था, ये रहा, ओके, तो ये रिपीट है। अगला देख लेते हैं, how can you say that Sadao was a true doctor, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। मतलब आप ये कैसे कह सकते हैं कि सदाओ एक सच्चा चिकित्सक था, ठीक है, तो आराम से कह सकते हैं। देखो कि Sadao was a very famous doctor, और when Japan and America were at war he helped a prisoner of war. जब जापान और अमेरिका के बीच में लड़ाई चल रही थी और उस टाइम पर उस कैदी का इलाज किया था, प्रिजनर का मतलब कैदी, उसका इलाज किया ना किया, जबकि वो तो दुश्मन देश का था, ठीक है। He was not a traitor, यानी कि वह देशद्रोही नहीं था। ये नहीं कह सकते कि वह देशद्रोही है भाई, किसी दुश्मन का इलाज करना देशद्रोही नहीं होता, ये भी तो इंसानियत भी नाम की एक चीज़ होती है, ठीक है। दुश्मन दुश्मन की जगह है, लेकिन पहला काम डॉक्टर का फर्ज है कि वो किसी की जान बचाए, ठीक है। उसके बाद में कोई बात होगी, सजा देना डॉक्टर की बस की बात नहीं है, डॉक्टर का काम नहीं है, सजा देगी तो कानून देगा, लेकिन अभी उसका काम इलाज करना था, उसने इलाज किया। He consider the duty of doctor is beyond borders, बिल्कुल सही बात है, यानी कि उस चिकित्सक ने कर्तव्य के राष्ट्रीय सीमाओं से भी ऊपर मानता है, यानी कि जो डॉक्टर का काम है, अपना जो कर्तव्य है, देख लो अपनी अपनी जो ड्यूटी है उसको उसने राष्ट्रीय सीमाओं, यानी जो बाउंड्री है, इस बाउंड्री इस तरफ दुश्मन, इस तरफ अच्छे लोग, या फिर इस वाले उसके लिए दुश्मन, उन बाउंड्री की राष्ट्रीय सीमाओं को भी नहीं माना, उसे भी ऊपर माना कि नहीं मेरा काम है डॉक्टरी, मतलब डॉक्टरी करना, इलाज करना। और वे अपने रोगी यानी घायल की खातिर स्वयं के जीवन का भी बलिदान करने के लिए तैयार था। आराम से देख सकते हो क्या कि he was ready to sacrifice his own life for the sake of his patient. बिल्कुल इस ये भी नहीं सोचा कि अगर मैं दुश्मन का इलाज करूं क्या पता मुझे उम्र कैद हो जाएगी, फांसी की सजा हो जाएगी, वो भी नहीं सोचा, फिर भी अपना धर्म निभाए। हम इसलिए हम कह सकते हैं कि ये वाकई जो सदा हुआ एक अच्छा डॉक्टर था। अगला, in what ways the humans established dominance over nature, ठीक है, तो ये भी रिपीट क्वेश्चन हो गया अपना, ठीक है, ये भी रिपीट अपने पहले पढ़ लिया था। अगला, how did Roger Skunk's mother respond to his smelling like, ये भी काफ़ी बढ़िया क्वेश्चन है, डिफरेंट है कि रोजर स्कंक के गुलाबों की भांति सुगंधित होने पर उसकी माँ ने किस प्रकार प्रतिक्रिया की। तो when Roger Skunk's mother found him smelling like roses she was shocked. देखो ये रोजर स्कंक में बहुत ज़्यादा गंदी स्मेल आती थी, लेकिन जब जिसमें जब रोजर स्कंक की माँ ने उसे गुलाबों की भांति सुगंधित पाया तो वह हैरान हो गई कि ये क्या हो गया, इस, इसमें अचानक इतना बदबू देने वाला इंसान, इतनी खुशबू कैसे आ रही है, ठीक है। तो वह उसे तो she took him back to wizard, इसलिए उस जादूगर के पास में वापस से लेके चली गई कि आपने करा क्या, ठीक है। The wizard gave to Skunk his foul smell back, तो जादूगर ने स्कंक को उसकी बुरी गंध वापस दे दी, ये ले वापस गंध, ठीक है। तो ये भी एक छोटा सा कोई डिफरेंट क्वेश्चन आ सकता है। अगला, the gates always open, the line is oft repeated in the play, what does it signify. दरवाजा, ये देखो दरवाजा हमेशा खुला रहता है, ये लाइन जो ये पंक्ति है वो नाटक में कई बार आई है, देख लो it line is oft repeated in that play, तो व्हाट डज इट सिग्निफाई, इस ये क्या संकेत मतलब करती है।
तो देखो, by saying this he means that people are always welcome to his place. इसका मतलब ये है कि लोगों के उनको, लोगों का उसके यहाँ सदा स्वागत है। भाई कहते हैं ना, हमारे दरवाजे हमेशा खुले, आप कभी भी आ सकते हो, मतलब आपका हमेशा वेलकम है, ठीक है, वो चीज़ है। और फिर दूसरी बात, ये पंक्ति प्रतीकात्मक रूप से भी बताती है। देख लो भाई, the line symbolize that life is ready really good for those who have an open heart to enjoy it. बिल्कुल सही बात है कि जीवन उन लोगों के लिए वास्तव में अच्छा है जो खुले दिल से इसका आनंद उठाते हैं। मतलब लाइफ जो है ना वो उन लोगों के लिए जो वाकई अच्छे विचारों वाले लोग हैं, खुले दिल के लोग हैं। बाकी जो कंजूस है, मक्खी चूस है, वो चाहे करोड़पति क्यों ना बन जाओ, उनसे एक पैसा भी अपने ऊपर खर्च नहीं हो सकता, तो उनकी ज़िंदगी क्या ज़िंदगी, ठीक है। ये क्वेश्चन है, बढ़िया। नौवां, what example does Miss Lamb, Miss Mister Lamb give to make Derry feel that he he is just important as all other are. यानी श्रीमान जो लैम था, मिस्टर लैम, ठीक है, और डेरी, डेरी को, मिस्टर लैम डेरी, पुराना मिस्टर लैम डेरी को ये समझाने के लिए क्या उदाहरण देते हैं कि वे उतना ही महत्वपूर्ण जितने अन्य सभी, ठीक है, अदर। तो देखो, Mister Lamb gives the example of a flower और एक देता है वीड, यानी कि एक तो फूल और एक देता है खरपतवार, जो घास होती है ना, एक्स्ट्रा घास होती है खरपतवार, वो। He tells that a weed is also green ground plant as this flower. ध्यान से समझना, वेरी गुड, बहुत बढ़िया बात है। वह कहते हैं कि एक खरपतवार भी एक फूल की ही भांति हरा भरा और विकसित होता हुआ है। देख लो भले कि जो देखो, ही टेल्स दैट, वह कहते हैं कि वीड जो है, खरपतवार जो है, वो is also a green ground growing plant, बिल्कुल से वो भी एक हरा भरा एक फूल की तरह ही होता है। So there is no difference between a flower and a weed, इसलिए वो कहते हैं इस प्रकार एक फूल और खरपतवार में कोई भेद नहीं होता है। जैसे फूल एक घास की तरह हरा भरा होता है, उसी तरह खरपतवार भी एकदम हरी भरी होती है। एग्जाम्पल ऐसा दे रहे हैं वो, ठीक है। हालांकि ये बात अपन अपने सेंस में अलग हो सकती है, बाकी देखो रियल सेंस में दोनों का मतलब एक ही है, दोनों ही हरे भरे होते हैं, दोनों एक ही तरह से खिलते हैं, लेकिन वो चीज़ अलग है कि फूल एक खुशबूदार होता है, जबकि खरपतवार जो होती है वो अलग तरह से एक अलग तरह घास होता है जो एक तरीके से अवांछनीय होता है, उसको पाड़ के उपाड़ के फेंकना पड़ता है, वो चीज़ अलग है फसल अच्छी के लिए। बाकी लेकिन यहाँ पर ये दो एग्जाम्पल है, वो ध्यान रखना। वो type of change did Mister Lamb bring in Derry's life, श्रीमान लैम डेरी के जीवन में किस प्रकार का परिवर्तन लाए थे, ये भी बढ़िया क्वेश्चन है। तो देखो, Mister Lamb inspired Derry to face the world, यानी कि जो मिस्टर लैम है डेरी को संसार का सामना करने की प्रेरणा देते हैं, क्या कि फेस द वर्ल्ड, मतलब फेस द वर्ल्ड का मतलब है आप संसार का सामना करो। He also told him to stop feeling and sorry sad over what people said about him. बिल्कुल सही बात है। यानी उसने ये भी बताया, कहा कि जो कुछ उसके बारे में लोग कहते हैं वैसे उसके लिए दुखी होना छोड़ दे। देख लो बोले, he also told him to stop, मतलब उसने ये भी कहा कि स्टॉप फीलिंग सैड, मतलब आप दुखी मत होइए over what people say about him, कि आप लोग आपके बारे में क्या कहेंगे, कहने दो जो कह रहे हैं, क्या फ़र्क पड़ता है। He persuade him to live happily and cheerfully, उसने उसे कहा कि आनंद से हंसी खुशी के लिए जीवन जीने के लिए राजी किया उसको।
देखो परसुएट मतलब राज़ी किया, किसके लिए? लिव हैप्पीली एंड चेयरफुली, मतलब चेयर करो, चेश करो, मस्त मस्त तरीके से रहो, खुश रहो एकदम, ठीक है ना, परेशान मत हो, ये चीज़ है। अगला, Why did Jackson let Evans wear his hat for the exam? काफ़ी बढ़िया क्वेश्चन है ये, खूब खूब लोग हर तरह के डिफरेंट डिफरेंट ये कुछ अंधविश्वास करते भी आपने देखा होगा, कोई दही चीनी खा के जाते हैं एग्जाम अच्छा हो, तो डिफरेंट डिफरेंट सी बातें हैं। वैसे ही ये भी है कि जैक्सन ने इवांस को परीक्षा के लिए उसका हैट क्यों पहनने दिया, हालांकि यहाँ पर वो मतलब नहीं है, मैं जैसे एग्जाम्पल दे रहा हूँ। देखो, Evans told Jackson that it was lucky for him so he wanted to wear it for the exam, यानी कि इवांस ने जैक्सन ने कहा कि वह हैट उसके लिए भाग्यशाली है, इसलिए वो परीक्षा में उसे पहनना चाहता है। जैसे अपन यहाँ के लोग दही चीनी वाला सिस्टम बिठाते हैं, है ना। तो Jackson was a kind hearted fellow, Jackson एक दयालु हृदय वाला व्यक्ति था। He was moved and he allowed Evans to wear it, इसी उसे दया आ गई और उसने इवांस को इसे मतलब पहनने की इजाज़त की, ठीक है यार इसने अपने लिए माना है, तो किसी का किस कोई अगर अच्छा मानता है अपने आप को किसी भी चीज़ को तो ठीक है, इसको मना नहीं किया कि ठीक है तो पहन के जा सकता है, ठीक है, अच्छी बात है इंसानियत के तौर पे। अगला, why did the prison officers call Evans Evans the break, यानी कि जेल तोड़ने वाले, ठीक है। तो देखो ध्यान, जेल के अधिकारी जो थे वो इवंस को इवंस द ब्रेक यानी कि जेल तोड़ने वाला क्यों कहते थे, वाई, क्या कारण था? तो देखो, Evans was a expert at disguising and imitating people, ध्यान रखना ये जो है इवांस है ना, वो भेष बदलने में और लोगों की नकल करने में बड़ा माहिर था, बड़ा चतुर था ये। एक्सपर्ट किसमें था? डिस्गसिंग एंड इमिटिंग मतलब पीपल था, नकल करने में भी और अपना भेष बदलने में भी बड़ा खतरनाक था। तो he had already managed his escape from the prison three times, ये तीन बार जेल भी जा चुका था, ठीक है, सॉरी भाग चुका था, जेल से ही भाग चुका था वहां से। So the officer called him, इसलिए जो बार बार भागता है ना, इसलिए उन्होंने ऑफिसर नाम बता दिया, नाम के लिए इवंस द ब्रेक, यानी कि जेल से भागने वाला, जेल तोड़ने वाला व्यक्ति इसको कह दिया। अगला, who was Richard S M Leary, ठीक है, यानी कि जो एस मैकलेरी है ये कौन था, एस मैकलेरी कौन था? तो देखो, Richard S McLeary was a priest at Saint Mary Mass, यानी कि सम्मानित एस मैकलेरी सेंट मेरी मैक्स का पादरी था, ठीक है, ध्यान रखना। और he was sent to invigilable del examination of Evans in his prison cell, उसे जेल की कोठरी में इवांस की परीक्षा का वीक्षक, जैसे आपके एग्जाम करवाने होते हैं ना, वीक्षण जो होते हैं, टीचर जो वहाँ पर ड्यूटी लगती है, उनके लिए भेजा गया था। किसके एग्जाम करवाने के लिए, ध्यान रखना, इवांस की एग्जाम करवाने के लिए, जेल की कोठरी में कि वहीं पर उसका पेपर होगा, वहीं पर दिलाने के लिए, ठीक है। ये भी वेरी इंपॉर्टेंट, डिफरेंट क्वेश्चन आ सकता है। अगला अगला, Bama could walk to distance from her school to home in ten minutes but usually it took her from half an hour to an hour, why? देखो ये बामा जो छोटी सी लड़की है, ठीक है, तो देखो क्वेश्चन ये कि बामा अपने स्कूल से घर की दूरी पैदल चलकर 10 मिनट में तय कर सकती थी, पर अक्सर उसे उसमें आधे से ज़्यादा घंटा लग जाता, क्यों? तो बहुत समझते होंगे आप, छोटे बच्चे क्या होते हैं, रास्ते में कुछ भी दिख जाता है ना उसको देखने लग जाते हैं। जैसे कोई गेम हो, कोई कोई व्यक्ति जा रहा हो डिफरेंट, कोई नई चीज़, कोई साइकिल तेज चला रहा हो, तो मतलब खड़े खड़े देखने लग जाते हैं। कहीं पर कोई ऐसी कोई विचित्र चीज़ दिख रही हो, कोई कोई एंटरटेनिंग कोई चीज़ दिख रही हो, उसको रुक जाते हैं। अपन भी रुक जाते हैं जब छोटे छोटे थे, अपन भूल जाते हैं कि अपने स्कूल से लेट हो रहे हैं। वो भी एक लाइफ लाइफ ही होती है। तो देखो Bama was a young girl studying in class third, छोटी सी बच्ची है बामा, एक छोटी बच्ची है, वो मात्र तीसरी क्लास में पढ़ रही है। As a child she was attracted to all the entertaining things on her way back to home. और होता क्या है कि बच्ची होने के कारण जो अपन रास्ते में होने वाली सभी मनोरंजक चीज़ें, देखो साफ साफ लिखा हुआ है, she was attracted, attract हो जाती है ऑल एंटरटेनिंग थिंग्स, जो भी एंटरटेनिंग थिंग्स होती है, जो भी मनोरंजन वाली चीज़ें होती है उसको देख के on her way back to home, जब भी मतलब वापस जो अपने घर के जब जाती है तो वो उससे पहले वो रुक जाती है। So got late in reaching, इसलिए वह जब भी घर लौटती है तो उसमें घर पहुँचते पहुँचते लेट हो जाती है हमेशा ही। ठीक है, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। और आज के दो लास्ट क्वेश्चन हो रहे हैं कि what seemed very funny to Bama while returning home one day. एक दिन घर वापस लौटते समय बामा को क्या बहुत मज़ेदार बात लगी। तो देखो कि while returning home one day Bama saw a elderly person carrying a food packet by its string. ध्यान रखना है ना, एक दिन घर वापस लौटते समय बामा ने एक बुजुर्ग व्यक्ति को, एल्डरली पर्सन, एक भोजन के पैकेट, फूड पैकेट को उसकी डोरी से पकड़कर ले जाते हुए देखा। ठीक है, फूड पैकेट डोरी से पकड़ ले जाते हुए देखा। तो बच्ची देखा यार मस्त है, ये तो बड़े तरीके से ले जा रहा है। He was keeping the pocket away from him, वह पॉकेट को स्वयं से दूर रख रहा था, बस डोरी से बांध लिया उसको दूर रख रहा था ऐसे। इसने देखा ये कैसे हो सकता है, खाने वाली चीज़ को तो अपन बड़े प्यार से रखते हैं, कभी कभी तो गले में से टांग के ले जाते हैं टिफिन को। तो this way of holding the packet seemed very funny to her. Packet पकड़ने का ये जो अंदाज या तरीका जो था वो बामा को बहुत मज़ेदार लगा। ठीक है, और आज का last question, in what way did Bama fight against the stigma and belonging to a lower lower caste. Bama ने निम्न जाति से संबंध रखने के कलंक के विरुद्ध किस प्रकार संघर्ष किया, ये भी काफ़ी बढ़िया क्वेश्चन है। तो Bama's brother encouraged her and advised her to study hard to raise her position in the class. जो बामा के भाई थे उसे परिश्रम से अध्ययन करके अपनी कक्षा में हमेशा वो जो अच्छा रैंक लाता था उसके लिए मतलब के लिए उसे प्रोत्साहन किया और सलाह भी दी। ठीक है, बामा ने, बामा के जो भाई था ना उसने उसे कि अच्छी मेहनत करो, आपको अच्छी रैंक इस क्लास के अंदर लेके आनी है, जो कि अपन को हर कोई बड़ा भाई या बहन हमें देता है। She did the same and stood first in her class, और उसने वैसा ही किया और अपनी कक्षा के अंदर प्रथम आई। ठीक है, ये ध्यान रखना, बामा का जो भाई था ना वो बामा से कहता है कि तुम मेहनत कर, परिश्रम करो, क्लास के अंदर अच्छी रैंक लेके आनी है। बामा ने उसकी बात मानी और वो फर्स्ट रैंक पर आई। ठीक, फिर इस कारण सो देखो यहाँ पर now many persons become her friends, इसलिए बहुत से लोग उसके फ्रेंड बन गए। जो इंटेलिजेंट होता है उसके हर कोई फ्रेंड बनता है, और जो इंटेलिजेंट नहीं होता उससे कोई बात नहीं करता, ये ध्यान रखना हमेशा, है ना, ये तो रूल है। तो बहुत सारे फ्रेंड बन गए। Thus she fought against the stigma of belonging to a lower caste, इस प्रकार उसने निम्न जाति संबंध रखने के कलंक को विरुद्ध संघर्ष किया, अच्छी स्टडी करी। ऐसा नहीं कि इसने ये बता दिया कि निम्न जाति से होने की ये कोई गारंटी नहीं है कि आप कमजोर रह जाओगे, देख लो मैंने क्लास को पूरा टॉप किया है। तो ये सब अच्छे क्वेश्चन है, कुछ सिलेक्टेड क्वेश्चन है। और अब इसकी इसकी भरपाई कब होगी, जब लाइव टेस्ट दे दोगे। तो शॉर्ट क्वेश्चन आंसर की भरपाई तो हो जाएगी लाइव टेस्ट से, और जो एक क्लास और आनी है इसकी लॉन्ग क्वेश्चन की, विस्तस के लॉन्ग क्वेश्चन की, बस तब जाके ये विस्तस कंप्लीट हो जाएगी, क्योंकि लॉन्ग क्वेश्चन में हंड्रेड परसेंट मोस्ट होंगे, बहुत ज़्यादा, उसमें तो मैं श्योर हूँ हंड्रेड परसेंट की वही टपकेंगे। इनमें तो छोटे में तो और भी कह, कह नहीं सकते, क्योंकि अपन को शॉर्ट के साथ में थोड़े टेस्ट, लाइव टेस्ट भी जोड़ना पड़ेगा, तब जाके हंड्रेड परसेंट श्योर होंगे। लेकिन हाँ, लॉन्ग वाले तो हंड्रेड परसेंट अपने आप में वो तो पक्के मोस्ट है, ठीक है। तो इन सभी मोस्ट क्वेश्चन को एक रिस्क के तौर पे अपन को अच्छे से मेहनत करनी है। बस लाइव टेस्ट, विस्तस पर लाइव टेस्ट की जड़ें खोद देना, आपकी विस्तस की लगभग तैयारी तो लाइव टेस्ट से हो जाएगी, और बच्ची तुझे लॉन्ग से हो जाएगी, इन शॉर्ट से भी हो जाएगी। कुल मिला के विस्तस शानदार तैयारी आपकी होने वाली है। बस अपना प्रॉमिस अपने आप रखना कि जो भी क्लास मिल रही है मॉर्निंग में डेली चार बजे, उसको आपको कंप्लीट हर हालत में करना है, शाम को लाइव टेस्ट भी देना है, ठीक है ना।